हालो वालोकुम दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है अब सभी के हमारी इस यूट्यूब चनल को लाइब में है सो इस तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे बिटकोइन के कुछ अपडेट्स और साती सथ हम यहां पर देखेंगे क्या बिटकोइन अपना बॉटम जो है वो बना चुका है या फिर यह जो रेली हमको देखने को मिला एक रिलिफ रेली मान सकती हो एक छोटा सा जो पूल ओप्ण करख्थे हो और यहां पर इसका रेगुलर में याप यहां पर पूस्ट की अ था लास्ट 20 शुन में फोस्ट किया था सुबह वजो नौ बजह का केंडल उसी केंडल में हमने अप लोग को अपडेट कर दिया था यहां पर दिख सकते हो यहां पर उभर हो चुका है तो यहां पर actual में हुआ क्या है long over होने का reason जो RSI divergence बन रहा था वह कापी लंबे समय से बन रहा था तो उसी के लिए यहां पर एक अच्छ फॉल्यूम आता हुआ हमें दिख रहा था तो जिसका करार हमने यहां पर कहा था यहां पर long over हो चुका है तो अब हम चार्ट के दिखते हैं कि यहां पर actual में क्या कुछ बना है तो यहां पर देख सकते हो जो हमने 20 तारिक अपडेट किया था लगब इसी केंडल में मतलब यह साड़े 5 बजे का दिखा रहा है तो यह हमने सारे 8 बजे को अपडेट किया था य यहां से देख सकते हो यह केंडल में डाउन साइड आने के बाद कोई भी केंडल अपसाइड जा नहीं पाया है इस जो यह जो लास्ट केंडल था जो लास्ट केंडल था इसके हाई को कोई भी केंडल ने अभी तक ब्रेक नहीं कर पाया है तो कहीं न कहीं मार्केट में यहा आगे ग्रो करने नहीं दे रहा है और यहां पर अगर हम RSI को देखेंगे तो RSI को आप देख सकते हो कि काफी लंबे टाइम से यहां पर RSI Divergence जो है वो बनता हुआ हमें दिख रहा है तो अब इसको आप दो तरीके से फॉलो कर सकते हो इसको आप बुलिश Divergence में भी यूज़ कर सकते हो लेकिन बुलिश के लिए आपको एक हलका रिट्रेस्मेंट तो ज़रूर चाहिए क्योंकि मार्केट यहां पर अगर आप देखेंगे तो बहुत अच्छा रेली यहां पर लिया है तो यहां पर उतना ज़्यादा रिट्रेस्मेंट नहीं हुआ है अगर आप सिबुनाची लेवर्स को देखेंगे तो मार्केट आप देख सकते हो 20,500 के आसपस यहां पर आ सकता है जो आने की चांसे है लेकिन कब तक आता है यह हमें ध्यान रखना है या फिर मार्केट और भी आगे ग्रो करेगा क्योंकि अगर यहां पर यह जो रेजिस्टेंस बाड़ा हुआ है इसको अगर बेख करता है तो मार्केट डिफिनेटली एक अच्छा मोब ले सकता है उपर की तरब साथी साथ अगर हम डेली को भी देखेंगे तो डेली में भी देख सकते हो यह मार्केट एक दम 90 डिग्री यहां पर मोब्वन्ट लिया है तो एक सरका इसी तारिके से ग्रो नहीं कर सकता है तो मार्केट के लिए एक retracement बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है तो यह retracement कब तक लेता है इसके लिए हम यहाँ पर वेट कर रहे हैं और उसके बाद अगर लॉंग करना है तो हम लॉंग कर सकते हैं या फिर फिर उसके बाद जो भी कुछ होगा वह आप लोग को साथ हम टेलिग्राम में शेयर हैं और सफसाथ अगर हम weekly updates को भी देखेंगे तो weekly में यहाँ पर क्या बता रहा है तो weekly में देख सकते हो कि market कही न कहीं ऊपर की और momentum बना रहा है कि यहाँ पर जो लास्ट वीक का candle close किया है यहां पर एक अच्छा बुलीश शाइन दिख रहा है हमें कि मार्केट कहीं ने कहीं ऊपर की ओर जाने की कोशिश कर रहा है अब अगर हम यहाँ पे ढोणने की कोशिश करें क्या मार्केट अपना बॉटम बना चुका है तो इसके लिए कुछ fundamental analysis भी हमको करना पड़ेगा जिसके लिए हम यहाँ पे coin glass को इस्तमाल किया है और coin glass का कुछ data जो है वो आपको काफी बहतर चीज़े यहाँ पे बता सकता है तो हम यहाँ पे सबसे पहले देखेंगे coin glass का 2 year का जो moving average है वो यहाँ पे क्या sign बता रहा है यहाँ पे देख सकते हो last जब भी market ने 2 year का जो moving average है उसके नीशे आया है तो तब तक market bottom बना रहा था लेकिन जब भी इसको cross किया है तो market का bottom जो है वो over हो चुका था लेकिन अभी तक इस case में अगर देखा जाए तो market ने अभी तक इसको cross over नहीं किया है तो अभी भी हम यहाँ पे guaranteed नहीं किसकते है कि market ने जो है अपना bottom बना लिया है और उसी के साथ साथ अगर हम और भी indicators को देखेंगे तो हम देखेंगे यहाँ पर और indicators हमें क्या sign दे रहा है तो यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों golden ratio multiplier जो indicators है यहाँ पर क्या बता रहा है तो यहाँ पर हम सिर्फर सिप देखेंगे 350 days का moving average यहाँ पर देख सकते हो यह 350 days का moving average है तो लगबग अगर हम 350 days का moving average को देखेंगे तो last time यहाँ पर जो bottom बना था वो जैसे इसको crossover किया था तो इसका bottom जो यहाँ पर over हो चुका था और उसके आगे का भी अगर हम data देखें तो लगबग semi condition बना हुआ था कि इसके ऊपर जब भी cross किया है तभी market ने अपना bottom जो है वो बना चुका था अगर हम इस बार देखें तो लगबग कुछी दिन पहले market ने यह जो 350 days का moving average है इसको crossover किया है तो कहीं न कहीं यह हलका सा sentiment बनता हुआ दिख रहा है हमें bitcoin में कि market जो है अपना bottom already बना चुका है लेकिन कुछ और indicators जो है हम यहाँ पर mix करना है ताकि हम और भी ज्यादा confirm हो पाए कि market जो है यहाँ पर अपना bottom बना चुका है क्योंकि उसका जो two year का moving average है वो यह बता रहा है कि अभी तक जो है bottom over नहीं हुआ है और अगर हम और indicators को देखेंगे यहाँ पर देख सकते हो पी आई साइकल यह भी एक अच्छा indicators आप मान सकते हो और यहाँ पर भी लगभग एक positive sentiment होता हुआ हमें दिख रहा है जो कि यहाँ पर है 111 days का moving average और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो market ने crossover के बाद एक support कहीं ना कहीं इस area में बनाया था इससे last भी जब भी cross किया था तो एक बार support इस area में लिया था यहाँ पर देख सकते हो अभी जो यहाँ पर crossover किया है तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक बार support तो लिया है लेकिन पहले जैसा कि crossover करके फिर दुबारा से यहाँ पर नीचे आया है उसके उपर दुबारा गया है फिर यहाँ पर कहीं न कहीं सपोर्ट लिया है तो यह भी हमें हलका सा hint दे रहा है कि कहीं न कहीं मार्केट में यहाँ पर bottom बना चुका है लेकिन फिर भी एक थोड़ा सा chances है कि मार्केट दुबारा से नीचे आ सकता है मतलब यह जो chances है आप मान सकते हो कि बहुत ही कम chances है मार्केट नीचे आने के लिए और कुछ important data जो होई आपको देखना बहुत ज्यादा ज़रूरी है एक तो है bitcoin of volatility index और जो लास्ट में index आपको बताना चाहूंगा वो है bitcoin bubble का index ठीक है तो यह दो आप ज़रूर ध्यान देना आप point glass में जाके यह सारा data आप लोग चेक है सकते हो जो last time यहाँ पर bitcoin ने bottom बना रहा था यहाँ पर देख सकते हो जो volatility था इसका आप लोग यहाँ पर दिखेगा इस जगह पर आप लोग ध्यान रखना और यह नीचे वाला हिस्सा ठीक है उपर का जो है वह bitcoin का price है जो यह लग कलर में है तो यहाँ पर देख सकते हो bitcoin का volatility लगभग 1.32% का यहाँ पर आ चुका था जो last हमने all time high लिया था उसके बाद और अगर अभी इस time पर देखेंगे तो लगभग same area के आसपास यहाँ पर जो volatility rate है वहाँ तक आ चुका था और उसके बाद bitcoin दोबारा से momentum लेने की कोशिश कर रहा है अब यह देखना होगा कि कहा तक price जो bitcoin bubble का तो यहाँ पर देख सकते हो जो last यहाँ पर momentum लिया था bitcoin ना यहाँ पर जो bubble का indicator है वो आपको green color में दिखेगा यहाँ पर आप लोग घ्यान देंगे यह वाला section है आपको जो bubble indicator है okay तो यहाँ पर देख सकते हो जो last time bubble indicator जो low बनाया था वह around 1.25 के आसपास और अभी अग चुका था या फिर उससे थोड़ा सा काम यहाँ पर देख सकते हो 1.09 और उसी हिसाब से अगर देखा जाए तो price काफी ज्यादा high यहाँ पर बता रहा है तो यहाँ पर कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत लग रहा है कि bitcoin ने अपना bottom जो है बना चुका है जो कि maximum indicators जो है यह शो क के साथ साथ आपका भी क्या viewpoint है वो जरूर हमें वीडियो के comment box में बताईएगा और वीडियो आप लोग को कैसा लगा वो भी मुझे वीडियो के comment box में जरूर बताईएगा और चैनल में अगर नए हैं तो दोस्तो चैनल को जरूर सबस्क्राइब करके रखिए तो इस वीड मिलेंगे नए वीडियो में इसी तरी की का knowledgeable updates के साथ तब तक के लिए बाबाई